अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। प्लीज़ अभी कोई भी बाहर मत निकलिए क्योंकि कोरोना वायरस बहुत ज़्यादा स्प्रेड हो रहा है। तो आप घर पे रहिए, अच्छे से रहिए, सेहतमंद रहिए। तो आज मैं आपके साथ एक मटन करी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये मटन मसाला की तरह भी आप बोल सकते हो और ये करी के साथ भी। और यहाँ पर मैंने एक क्विक ज़ीरा राइस की रेसिपी भी शेयर की है, तो आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो यहाँ पर हम कुछ खड़े गरम मसाले ले लेंगे, जिसमें मैंने शाही ज़ीरा लिया है वन टीस्पून, दस से बारह मैंने काली मिर्च ले ली है, जो ब्लैक पेपर होता है वो लिया है, लौंग लिया है, बड़ी इलायची है, सिनेमन स्टिक जो दालचीनी होती है वो लिया है, और जो बे लीफ होता है तेज़पत्ता जिसे हम कहते हैं वो भी ले लिया है। यहाँ पर मैंने साढ़े सात सौ ग्राम मटन ले लिया है। इसमें फ़ैट भी है, कढ़ी में ये बहुत अच्छा लगता है तो इसीलिए मैंने ये यूज़ किया है। साथ ही में हम एक कढ़ाई ले लेंगे जिसमें हम ऑयल डाल देंगे। इसमें थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा लगेगा, तो आपको अगर कम ऑयल डालना हो तो आप थोड़ा कम भी ऑयल डाल सकते हो। तो यहाँ पर ये वही गरम मसाले हैं जो मैंने बताए थे, वो इसमें हम ऐड कर देंगे और इन्हें थोड़ा सा हम सौटे कर लेंगे। जब ये थोड़े से क्रैकल हो जाएंगे तो तब हम इसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज डाल देंगे, बारीक कटी हुई। आप चॉप, छोटे छोटे चॉप करके भी डाल सकते हो। तो इसे हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, ये हमें बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना है। उसके बाद हम इसमें अपना मटन ऐड कर देंगे। मटन को भी सौटे करेंगे इसके साथ, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने टू टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, ये इसमें ऐड कर देंगे। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे मटन के साथ। अदरक लहसुन की रॉ स्मेल भी निकल जाएगी। साथ ही में यहाँ पे मैंने हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है, लाल मिर्ची का पाउडर है, चिली पाउडर, धनिया पाउडर जिसे हम कोरिएंडर पाउडर भी बोलते हैं, वो ऐड कर दिया है। और साथ ही में हम सॉल्ट ले लेंगे, नमक, जो भी आपके आप टेस्ट के अकॉर्डिंगली यहाँ पर शामिल कर सकते हो। और इसे अच्छी तरह से हम भून लेंगे। ये मेरा मटन जल्दी कुक हो जाने वाला है, इसलिए मैंने कोई प्रेशर कुकर वगैरह में यूज़ नहीं किया है। मुझे पता है ये मटन अच्छा है, सॉफ्ट है, तो ये जल्दी कुक हो जाएगा, तो इसलिए मैं इसे कढ़ाई में ही बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने हाफ़ कप पानी ऐड कर दिया और इसे हम रख देंगे ट्वेंटी मिनट्स के लिए मीडियम फ्लेम पे। यहाँ पे मैंने कुछ पंद्रह से बीस बादाम ले लिए जिन्हें जिनका मैंने पील कर लिया है थोड़ा सा उबाल के। एक चम्मच मैंने यहाँ पर तिल ले लिए, दो हरी मिर्ची है और थोड़े से फ्रेश कोरिएंडर लीव्स है। उसका हमें मसाला बना देना है।
पीस लेना है। यहाँ पर हमारी कढ़ी जो है चिकन की वो ऑलमोस्ट ट्वेंटी मिनट्स हो गए। तो ये देखिए ये इस तरह से हो गई है। तो हम इसे भी देख लेंगे। साथ ही में यहाँ पर मैंने एक कप टमाटर प्यूरी ली है, ये फ्रेश टमाटर है, उसे सिर्फ थोड़ा सा आपको पीस लेना है और इसमें ऐड कर देना है। और ये वही मसाला है जो बादाम वाला वो जो मैंने बताया था, उसे भी पीस के आप इसमें ऐड कर दीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरे Instagram पे जाके मुझे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ ये मेरी आईडी है, तो Instagram पे भी मुझे फॉलो कर लीजिए। तो ये हम मिक्स कर लेंगे और इसे पका लेंगे दस मिनट। ये देखिए इस तरह से अच्छे से। इसमें ज़्यादा मसाले भी नहीं लगते हैं। यहाँ पर मैंने गरम मसाला यूज़ किया है। बहुत कम मसालों के साथ बन जाती है और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो यहाँ पर हम इसे और दस मिनट पकाएंगे। अभी यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है और यहाँ पर हम डेढ़ चम्मच घी डाल देंगे। मैंने असली घी लिया है, आप कोई भी घी घी भी यूज़ कर सकते हो और ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। तो ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो हम इसमें हाफ़ टी स्पून के करीब ज़ीरा ऐड कर देंगे और जब ज़ीरा थोड़ा सा क्रैकल हो जाएगा हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये क्विक ज़ीरा क्विक ज़ीरा राइस की रेसिपी है गाइस, बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो इसमें मैंने बॉइल्ड राइस ऐड कर दिया है, वन कप बॉइल्ड राइस है। इसे मिक्स कर देंगे हम, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसे बनने के लिए। और यहाँ पर फ्रेश कोरिएंडर इसमें आप चाहो तो ऐड कर सकते हो, वरना नहीं भी करोगे तो काफ़ी अच्छा लगता है। तो इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमारी करी भी रेडी हो गई है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये क्विक मटन करी की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और अगर चैनल पे नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you. अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।